नई नई वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल grow with ashish को और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। हम बात करेंगे वियोजन अभिक्रिया में, यानी decomposition हमारी क्या होती है। वह जिसमें अभिकारक विघटित हो गया दो से अधिक उत्पाद बनाता तो वह अभिक्रिया वियोजन या अपघटन अभिक्रिया कहलाती है। इससे हमें क्या पता चला, मान लो हमारे पास रिएक्टेंट है और उस हमने reaction कराई और reaction करने में वह दो उत्पाद यानी दो पदार्थों में टूट गया। दो पदार्थों में टूटने के बाद में उसका क्या वज़न हो गया, यानी वो विघटित हो गया। तो इसी विघटन को हम विघटन अभिक्रिया कहते हैं। इस विघटन को अभिक्रिया हमारी तीन प्रकार की होती हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं इसमें वियोजन यानी वियोजन यानी अब इसमें जो ये पहली है ऊष्मीय वियोजन क्या होता है, यानी थर्मल decomposition क्या है। इसमें अभिक्रिया अभिकारकों के अपघटन हेतु ऊष्मा के रूप में ऊर्जा का प्रयोग करती हैं। तो जैसे हमारा कैल्शियम कार्बोनेट है, तो इसकी हमने reaction कराई तो एक कैल्शियम ऑक्साइड और सी ओ टू में टूट गया। तो इस हमें पता चला कि ये जो एक कंपाउंड है इससे हमारे दो प्रोडक्ट हमें मिल गए। तो ये हमारी कौन सी हो गई, थर्मल decomposition reaction हो गई, क्योंकि इसमें जो कंपोजिशन हो रहा है वो हीट की फॉर्म में हो रहा है, यानी ऊष्मा की फॉर्म में। अब बात करते हैं हमारी सेकंड वाली, जो होती है विद्युत अपघटन यानी इलेक्ट्रोलाइसिस। इलेक्ट्रोलाइसिस में क्या होता है, इलेक्ट्रोलाइसिस में इसमें अभिक्रिया अभिकारकों के अपघटन हेतु विद्युत विद्युत ऊर्जा का प्रयोग करती हैं। तो ये जो हमारी chemical reaction है two H two O arrow, ये हमारा टूट गया टू एच टू और ओ टू में। तो इसमें जो इलेक्ट्रो इलेक्ट इलेक्ट्रोलाइसिस हुआ, यानी इसमें जो विद्युत धारा हमने प्रवाहित किया है उसे प्रवाहित करने के बाद में ये हमारे एच टू और ओ टू में दोनों में टूट जाता है। ठीक है, ये इलेक्ट्रोलाइसिस हमारा इतना ही है। अब बात करते हैं हम नंबर तीन। नंबर तीन पे प्रकाश का अपघटन। इसमें अभिक्रिया अभिकारकों के अपघटन हेतु प्रकाश ऊर्जा का प्रयोग करती हैं। इससे हमें क्या पता चला, जब हम ए जी सी एल की reaction कराएंगे प्रेजेंट ऑफ लाइट में, यानी सूर्य के प्रकाश में, तो हमारा जो ए जी सी एल है वो ए जी प्लस सी एल दोनों में अलग अलग टूट जाएगा। तो ये reaction हमारी कहलाएगी फोटोलाइसिस। तो तीनों एक एक करके हमने डिस्कस कर ली। तो ये सारा हमारा क्या कहलाता है, decomposition reaction कहता है। ये इसके तीन तीन अलग अलग पार्ट हैं। तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही। इससे आगे हम बात करेंगे किसी नेक्स्ट टॉपिक पर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video. Please subscribe दोस्तों, छोटा सा सपोर्ट है, कर दीजिए। Thank you for watching this. नई नई वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल grow with ashish को और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।